नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, हम NET JRF AGP December geography solve paper 2018 की जो सीरीज चला रहे हैं, उसमें अभी तक हमने 80 प्रश्नों पर चर्चा कर ली है। ठीक है दोस्तों, तो आज हम बात करते हैं इसके बाद जो बचे हुए आपके प्रश्न हैं उन पर चर्चा करते हैं और कोशिश करेंगे कि ये सेट पेपर आज ही समाप्त हो जाए, क्योंकि जो 100 क्वेश्चन आते हैं आपको पता है कि जो सेकेंड पेपर आपके सब्जेक्ट का पेपर होता है उसमें 100 प्रश्न आते हैं, जिसमें हमने 80 कवर कर लिए हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज इक्यासी नंबर प्रश्न से, देखते हैं कौन सा प्रश्न है। चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय तटरेखा की लंबाई है? यानी कि जो भारतीय तटरेखा है, जैसे भारत का आप मानचित्र ऐसे बनाएंगे अगर, तो इस साइड, इस साइड अरब सागर है, इस साइड बंगाल की खाड़ी है और यहाँ पर हिंद महासागर है। ठीक है, तो वो टोटल पूछ रहा है कि अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर के साथ जो तटरेखा है भारत की वो कितनी है लगभग हज़ार में। तो लगभग दोस्तों वो पचहत्तर, पचहत्तर हज़ार सोलह किलोमीटर के आसपास है। ठीक है, तो लगभग वो सात हज़ार किलोमीटर है। तो आपका तीसरा विकल्प सही है। यहाँ पे हम इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बता दें कि ये तो आपकी तटीय सीमा की लंबाई हो गई, और इसके जो ऊपर वाला पार्ट है इंडिया का, ये स्थलीय सीमा की लंबाई है। ठीक है, तो स्थलीय सीमा की लंबाई लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है और मुख्य भूमि की तटीय सीमा की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। मुख्य भूमि का मतलब दोस्तों ये भी हम देख लेते हैं, ये हमारी मुख्य भूमि है। ठीक है, तो इसकी लंबाई लगभग इकसठ सौ किलोमीटर है। इसके बाद आपको पता है कि भारत के पास द्वीप भी हैं, जैसे लक्षद्वीप समूह और अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो जब इन दोनों की तटरेखा की लंबाई को जब जोड़ लिया जाता है तो वो कुल कितनी हो जाती है, यानी कह रहा है द्वीपों समेत देश की कुल तटीय सीमा की लंबाई पचहत्तर सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि मुख्य भूमि की इकसठ सौ है और द्वीपों समेत, द्वीपों सहित सौ, पचहत्तर सोलह यानी पचहत्तर, पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है। अगर हम कुल भारत की कुल सीमा की लंबाई की बात करें तो स्थल सीमा की पंद्रह हज़ार दो सौ और जल सीमा की यानी तटीय सीमा की पचहत्तर सोलह पॉइंट छः, यानी कि टोटल मिलाकर आपका हो, आपकी हो गई बाईस हज़ार सात सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। ये भारत की कुल सीमा की लंबाई है। तो ये सब में आपको डिफरेंस याद रखना है। मुख्य भूमि के तटरेखा की लंबाई आपको याद रखनी है इकसठ सौ किलोमीटर, द्वीपों सहित पचहत्तर सोलह पॉइंट छः किलोमीटर और स्थल सीमा की पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। अगर कुल पूछा जाए आपसे तो बाईस हज़ार सात सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है। तो ये आपको डिफरेंस याद रखना है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। बयासी नंबर का प्रश्न है दोस्तों आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्रमुख औद्योगिक केंद्र है, यानी ऐसा एक क्षेत्र जो इंडस्ट्रियल सेंटर है। कोयम्बटूर, कोलकाता, मुंबई या मदुरै। तो दोस्तों जो आपका मदुरै है ये एक इंडस्ट्रियल सेंटर है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे उसने नहीं पूछा है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा पीडीएफ बनाते समय कट हो गया है। Not is not a industrial centre, तो आपका मदुरै इंडस्ट्रियल सेंटर नहीं है, मदुरै आपका एक ऐतिहासिक नगर है, ठीक है, हिस्टोरिकल प्लेस है। और बाकी जो आपके कोयम्बटूर, कोलकाता और मुंबई ये आपके औद्योगिक नगर हैं, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। कोयम्बटूर तमिलनाडु में है, कोल-, कोलकाता बंगाल, मुंबई महाराष्ट्र में है, प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं, जबकि तमिलनाडु एक सांस्कृतिक नगर या ऐतिहासिक नगर है जो मदुरै है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों तिरासी नंबर का प्रश्न है आपका, तिरासी नंबर का प्रश्न है दोस्तों आपका कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय कृषि का वर्गीकरण, यहाँ पे दोस्तों चार होगा, निम्नलिखित में से किसने भारतीय कृषि का वर्गीकरण चार लघु, तेरह मध्यम और छह वृहद क्षेत्रों में विभाज विभक्त किया था, ठीक है, यानी कि six micro regions, thirteen macro region, six micro region में किसने बांटा था? तो इसका दोस्तों आंसर है आपका पी सेन गुप्ता महोदय ने, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे चार नहीं, चार नहीं होगा, सॉरी छः होगा, छः लघु, तेरह मध्यम और छः वृहद क्षेत्रों में किसने बांटा था? तो पी सेन गुप्ता महोदय ने बांटा था, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में 2001 और 2011 के दौरान जनसंख्या में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि यानी प्रतिशत में हुई थी, ठीक है। यहाँ पे day, decadal growth population during 2001-11 यानी 2011 की जनगणना के अनुसार दशकीय वृद्धि सर्वाधिक किस राज्य में हुई थी, वो ये पूछ रहा है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों प्रतिशत में अगर पूछा जाए तो वो अरुणाचल प्रदेश में हुई थी, यानी पहला विकल्प आपका सही है।
ठीक है, यहाँ पे सभी का दिया हुआ है। अरुणाचल प्रदेश 26 परसेंट, उत्तर प्रदेश 20 परसेंट, चौदहवां स्थान था इसका, महाराष्ट्र 16 परसेंट, पश्चिम बंगाल 13 परसेंट। ठीक है, यहाँ पे सर्वाधिक और न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाले पाँच राज्य दिए गए हैं। सर्वाधिक देख लीजिए आप। सर्वाधिक अगर बात की जाए 2011 के अनुसार तो मेघालय में हुई थी सत्ताईस दशमलव नौ परसेंट। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर बिहार, फिर जम्मू कश्मीर और फिर मिजोरम। ठीक है, ये सब परसेंटेज में कह रहा है। अगर न्यूनतम की बात की जाए तो नागालैंड में सबसे कम हुई, आप देख सकते हैं कि माइनस सिक्स है, माइनस पॉइंट सिक्स है, यानी कि नागालैंड की जनसंख्या 2011 में कम हुई थी। कहने का मतलब अगर 2001 में 20 लाख थी तो घट करके 19 लाख रह गई 2011 में। ठीक है, तो माइनस में हुई थी। इसके बाद केरल, फिर गोवा, आंध्र प्रदेश, मिजोरम। ठीक है, ये पाँच राज्य हैं आपके। दोस्तों इनको आपको हमेशा इनका क्रम याद रखना होता है, ये क्रम ही पूछे जाते हैं जब भी पूछे जाते हैं। ठीक है, या तो आपसे आरोही क्रम पूछा जा सकता है या आपसे अवरोही क्रम पूछा जा सकता है, तो इस प्रकार आप याद रखेंगे। ठीक है, नीचे भी कुछ है कि सर्वाधिक से न्यूनतम दशकीय वृद्धि दर वाले केंद्र शासित अगर प्रदेशों को पूछा जाए तो दादर और नागर हवेली में सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि हुई, फिर दमन एवं द्वीप में हुई, फिर पौडुचेरी, फिर दिल्ली, फिर चंडीगढ़, फिर अंडमान निकोबार, और सबसे कम जो दशकीय वृद्धि हुई थी वो लक्षद्वीप में हुई थी। तो इनका भी दोस्तों क्रम आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका 85 नंबर का कि निम्नलिखित में कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। दोस्तों नहीं शब्द जहाँ भी आता है, नहीं है, गलत है, असत्य है, जो इस प्रकार के शब्द आते हैं तो इनमें आपको हमेशा हाईलाइट कर लेना चाहिए। तो नहीं पूछा है कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है, महानदी, कावेरी, कृष्णा। तो यहाँ पे दोस्तों जो नर्मदा नदी है वो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। ठीक है, आपको एक चीज़ याद रखनी है दोस्तों कि भारत में ये अरब सागर है आपका, ठीक है, ये बंगाल की खाड़ी है, ये हिंद महासागर है। ठीक है, तो जो नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं वो सभी डेल्टा का निर्माण करती हैं, ये आपको याद रखना है। और जो अरब सागर में गिरती हैं वो डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। तो महानदी, कावेरी और कृष्णा ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं तो वो जाहिर सी बात है डेल्टा का निर्माण करती हैं। और नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है इसलिए ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। ठीक है, तो ये करती किसका है, तो ये एस्चुरी का निर्माण करती है। अरब सागर में गिरने वाली नर्मदा और ताप्ती नदियाँ, ये दोनों नदी आप याद रखेंगे, नर्मदा और ताप्ती नदियाँ डेल्टा का निर्माण ना करके एस्चुरी का निर्माण करती हैं। ये भी आपसे पूछा जाता है कि कौन सी नदियाँ एस्चुरी का निर्माण करती हैं, तो नर्मदा और ताप्ती करती हैं। ठीक है, जबकि महानदी, कावेरी, कृष्णा व अन्य भारतीय नदियाँ डेल्टा का निर्माण करती हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका कि 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य समूह में संथाल जनजाति की जनसंख्या पाई जाती है? यानी कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ जहाँ पर संथाल जनजाति पाई जाती है? बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र, गुजरात, बिहार, राजस्थान, झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल, बिहार, ओडिशा और आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों आपका जो झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल है, यहाँ पर आपकी संथाल जनजाति पाई जाती है। ठीक है, अब देख लेते हैं हम संथाल जनजाति के बारे में कुछ और प्रमुख तथ्य। संथाल जनजाति झारखंड, ओडिशा और पश्चिम बंगाल में पाई जाती है। इनका निवास स्थान मुख्यतः झारखंड है। ठीक है, झारखंड के बाहर ये पश्चिम बंगाल और ओडिशा में भी पाई जाती हैं। इनका संबंध प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति से है। ये आपको पहला पॉइंट याद रखना है कि संथाल जनजाति का संबंध किस प्रजाति से, तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड से है। संथालों के समाज में इनका मुख्य व्यक्ति सरदार होता है। ठीक है, इनके जा, इनमें जादू टोना बहुत प्रचलित है। इनका जो ये किस धर्म का अगर आपसे पूछे पालन करते हैं तो ये सरना धर्म का पालन करते हैं। इनकी भाषा जो है वो संथाली है, लिपि ओलचिकी है। ये भी आपको याद रखना है कि संथालों की जो लिपि है वो कैसी है, ओलचिकी। ठीक है, इसके अलावा इनके विवाह को बापला कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। विवाह इनका क्या कहलाता है, बापला कहलाता है। संथाली लोग पुजारी को नायक कहते हैं। ठीक है, यानी कि प्रमुख प्रमुख व्यक्ति को तो सरदार कहते हैं, लिपि को ओलचिकी कहते हैं, ब्याह को बापला कहते हैं और पुजारी को नायक कहते हैं। संथालों में ताड़ी नृत्य पाया जाता है। ठीक है, ताड़ी एक प्रकार का दोस्तों खजूर से वो एल्कोहल प्राप्त करते हैं और उसी से वो नृत्य करते हैं जो, तो उसे ताड़ी नृत्य कहते हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अब आपका सूची मिलान करने वाला सवाल है। ठीक है, तो मिलान करने में दोस्तों आपको बताया बताया है कि अगर आपको एक आंसर पता है, एक का सही मिलान पता है, तब भी आप आंसर तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक तरफ पन बिजली विद्युत संयंत्र है यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है, दूसरी तरफ स्टेट है। ठीक है, तो सबसे पहला है ए कोपली, कोपली कहाँ पर है, ठीक है, ये पूछा गया है। इसके बाद दुलहस्ती है। तो दोस्तों यहाँ पे बता दें कि जो कोपली है वो आपका असम में है, यानी एक का दूसरा सही है। दुलहस्ती जम्मू कश्मीर है, यानी कि बी का तीन सही है। कोयना महाराष्ट्र है, यानी कि सी का एक सही है। रंगा नदी ये अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है, तो आप किसी भी तरीके से मिला सकते हैं। मान लीजिए हमने मिला दिया कि दुलहस्ती जम्मू कश्मीर में है, यानी कि दो का तीसरा सही है। ठीक है, तो किस विकल्प में दूसरा का दो का तीसरा सही है, यानी बी का तीसरा, तो केवल तीसरे विकल्प में आपका बी तीसरा सही है। ठीक है, तो यानी तीसरा विकल्प आपका सही है। यानी एक अगर आपको गलत पता है तो भी आप आंसर तक जा सकते हो, एक सही पता है तो भी आप आंसर तक जा सकते हो।
ठीक है, यहाँ पे अब उसका एक्सप्लेनेशन भी दिया गया है। कोपली असम में है, दुलहस्ती जम्मू कश्मीर में, कोयना महाराष्ट्र में और रंगा नदी अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, ये दोस्तों जिन नदियों पर ये बने हैं उनके नाम दिए गए हैं। कोपली नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। कोपली नदी पर असम में कोपली बांध का निर्माण किया गया है। ठीक है, दुलहस्ती परियोजना चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में निर्मित है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर है, चिनाब नदी पर, जम्मू कश्मीर में। कोयना नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी है और ये महाराष्ट्र में कोयना बांध निर्मित किया गया है। कोयना बांध दोस्तों आपसे बहुत पूछा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद है रंगा नदी, जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, यानी कोपली और रंगा नदी ये दोनों ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं और इस पर रंगा नदी डैम अरुणाचल प्रदेश में बनाया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है आपका, ये भी मैच कराने वाला, मिलान करने वाला सवाल है। एक तरफ मिट्टी का प्रकार दिया गया है, दूसरी तरफ राज्य दिया गया है, तो ये मिलान करना है आपको कि जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, लाल मिट्टी केरल में पाई जाती है। ठीक है, सॉरी दोस्तों, लाल मिट्टी तमिलनाडु में, लेटेराइट मिट्टी केरल में और पहाड़ी मिट्टी उत्तराखंड में पाई जाती है। ठीक है, तो हम देख लेते हैं कि एक का चार सही है, यानी जलोढ़ मिट्टी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। ठीक है, तो देख लेते हैं विकल्प में, केवल एक ही दोस्तों विकल्प ऐसा है जिसमें एक का चार सही है, यानी कि जलोढ़ मिट्टी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, एक का फोर सही है, यानी कि चौथा विकल्प आपका सही है। ठीक है, चौथा विकल्प दोस्तों सही है। कुछ और भी जानकारी हम देख लेते हैं डिटेल से, काफ़ी मिट्टियों से प्रश्न आपके बनते रहते हैं। जलोढ़ मिट्टी यानी एलुवियल सॉइल, जलोढ़ जलोढ़ मृदा जलोढ़ मृदा नदियों द्वारा लाए गए निक्षेप से बनी है, अतः ये एक अक्षेत्रीय मृदा है। ये भी आपको याद रखना है कि निम्नलिखित में से कौन सी अक्षेत्रीय मृदा है, तो जलोढ़ मिट्टी। इसका विस्तार उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल व अन्य नदियों की घाटियों में पाया जाता है। पुरानी जलोढ़ मृदा को बांगर कहते हैं, ये हमेशा आपसे पूछे जाते रहे हैं। ठीक है, बांगर मतलब बुढ़ी, ठीक है, बुढ़ी मतलब पुरानी है जो, तो पुरानी जलोढ़ पुरानी जलोढ़ मृदा को बांगर और नवीन जलोढ़ मृदा को खादर कहते हैं, खादर कहते हैं। इसमें पोटास और चूने की अधिकता होती है, ये भी आपको याद रखना है। लेकिन नाइट्रोजन और फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है। भारत में जितनी भी मिट्टियां हैं उनमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की तो कमी है ही। ठीक है, इसमें धान, गेहूं, मक्का, तिलहन आदि के लिए अत्यधिक उपयुक्त और अच्छी मिट्टी पाई मानी जाती है।
इसके बाद है लाल मृदा। इसका निर्माण ग्रेनाइट, नीस व शिस्ट जैसी चट्टानों के विखंडन से होता है, अतः यह एक क्षेत्रीय मृदा है, ठीक है। क्षेत्रीय और अक्षेत्रीय का मतलब है दोस्तों, मान लीजिए कोई क्षेत्र है, ठीक है, अगर यहीं पर पाई जाने वाली चट्टानों की टूट फूट से ये मृदा निर्मित होती है तो ये क्षेत्रीय है। अगर कहीं बाहर की नदियां ला करके यहाँ पर मिट्टियों का जमाव करती हैं तो ये अक्षेत्रीय मृदा है। जैसे जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी का निर्माण नदियों के द्वारा होता है। जो नदियाँ मिट्टी बहा कर लाती हैं तो मिट्टी तो वो दूर से बहा कर लाती हैं किसी अन्य क्षेत्र से और किसी दूसरे क्षेत्र में निक्षेपित करती हैं, जिससे निर्माण होता है, जिसलिए अक्षेत्रीय है। और यहाँ पे लाल मृदा क्या है, ग्रेनाइट, नीस और शिस्ट जैसी चट्टानों के विखंडन से बनी है, अतः ये क्षेत्रीय मृदा है, ठीक है। इस मृदा का विस्तार झारखंड के संथाल परगना, छोटा नागपुर पठार, पश्चिम बंगाल के पठारी भाग, तमिलनाडु सर्वाधिक क्षेत्र यानी कि तमिलनाडु में सबसे अधिक पाई जाती है, कर्नाटक, दक्षिण पूर्वी महाराष्ट्र, पश्चिम और दक्षिणी तेलंगाना, मध्य प्रदेश के अधिकांश भाग, ओडिशा, उत्तर प्रदेश के झांसी, ललितपुर, मिर्जापुर, बांदा में, ठीक है, पाई जाती है ये। लौह ऑक्साइड के कारण, अब ये आपको ये भी याद रखना है कि इसका लाल रंग होता क्यों है, तो लौह ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल तथा फेल्सपार की अधिकता के कारण रंग चॉकलेटी व पीला होता है। इस मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है। लोहा, एल्युमिनियम और चूने का अंश अधिक होता है इसमें। इस मिट्टी में मोटे अनाज जैसे दलहन, तिलहन की कृषि की जाती है, ठीक है। इसके बाद है अगली मृदा है आपकी लेटेराइट मृदा। लेटेराइट मृदा का निर्माण जलवायु की आर्द्रता एवं शुष्कता के क्रमिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप होता है। यानी आर्द्रता मतलब जब बारिश होती है, शुष्कता मतलब जब सूखा पड़ता है, ठीक है। अतः यह मानसूनी विशिष्टता वाले क्षेत्रों की विशिष्ट मृदा है, यानी यह मिट्टी ज़्यादातर मानसूनी क्षेत्रों में पाई जाती है। यह मिट्टी सामान्यतः 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। अधिक वर्षा के कारण अपक्षालन यानी लीचिंग, ठीक है, तो आपको अपक्षालन और लीचिंग याद रखना है कि होता क्या है। लीचिंग क्रिया से बनती है। यहाँ पे दोस्तों बता दें कि मान लीजिए ये कोई क्षेत्र है, यहाँ पे लगातार बारिश होती रहती है, ठीक है, तो इस मिट्टी के, यहाँ की मिट्टी के जो खनिज तत्व हैं वो घुल करके नीचे चले जाते हैं, ठीक है, नीचे चले जाते हैं। इसी प्रक्रिया को हम लीचिंग कहते हैं यानी अपक्षालन कहते हैं, जिसके फलस्वरूप सिलिका और चूने का अंश रिस कर नीचे चला जाता है एवं मृदा के रूप में लोहा और एल्युमिनियम के यौगिक बचे रह जाते हैं, ठीक है। यह मृदा मुख्य रूप से पूर्वी पश्चिमी घाट, राजमहल की पहाड़ी, सतपुड़ा, विंध्य की पहाड़ियाँ, केरल यानी सर्वाधिक क्षेत्र कहाँ है तो केरल में है, कर्नाटक के कुछ क्षेत्र, ओडिशा के पठारी क्षेत्र, छोटा नागपुर के पठार, पाट प्रदेश, असम के कुछ क्षेत्र एवं मेघालय के पठार पर पाई जाती है।
इस मिट्टी में चूना, नाइट्रोजन, पोटास और ह्यूमस की कमी होती है। चूने की कमी के कारण इसमें चाय की खेती होती है। तो ये आपको याद रखना है कि लेटेराइट मृदा सबसे अधिक अगर उपयुक्त है तो किसके लिए? चाय की खेती के लिए। उर्वरा शक्ति कम होने के कारण इसमें दलहन, तिलहन और मोटे अनाज की कृषि की जाती है। शुष्क मौसम में यह मिट्टी सूख कर ईंट जैसी कठोर हो जाती है एवं गीली होने पर चिपचिपी हो जाती है। इस मृदा का अध्ययन सर्वप्रथम बुकानान महोदय ने किया था। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है कि लैटेराइट मिट्टी का सर्वप्रथम अध्ययन किसने किया था? तो बुकानान महोदय ने किया था। ठीक है, इसके बाद अगली मिट्टी है आपकी पर्वतीय मृदा। इसे वनीय मृदा भी कहते हैं। ठीक है, तो पर्वतीय मृदा को क्या कहते हैं? वनीय मृदा भी कहते हैं। इसका विस्तार हिमालय क्षेत्र, उत्तर पूर्वी भारत के क्षेत्र, पश्चिमी एवं पूर्वी घाट, प्रायद्वीप भारत के पहाड़ी क्षेत्र, यानी जहाँ जहाँ पर पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पर पहाड़ी मृदा है या वनीय मृदा है। इस मृदा में अनघट अन, अन अपघटित जीवांश की अधिकता होने से ह्यूमस अम्ल का निर्माण होता है, अतः मृदा अम्लीय होती है। जो पहाड़ी मृदा है वो कैसी है? अम्लीय होती है। इस मिट्टी में पोटास और फास्फोरस और चूने की कमी होती है एवं उर्वरा शक्ति कम होती है। इस मिट्टी में बागानी खेती जैसे चाय, कहवा, मसाले, फल आदि कृषि की जाती है। दोस्तों यहाँ आपको याद रखना है कि जो बागानी फसलें होती हैं उनमें कौन-कौन सी फसलें आती हैं, तो चाय, कहवा, मसाले, फल जैसे केला, अंगूर, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। ठीक है, पूर्वोत्तर भारत में इस मृदा में जनजातियों द्वारा झूम कृषि यानी स्थानांतरणशील कृषि की जाती है। यहाँ पे दोस्तों झूम कृषि आपको बता दें या स्थानांतरणशील कृषि कि मान लीजिए कि ये कोई क्षेत्र है, यहाँ पे पेड़ पौधे, पेड़ बहुत ज़्यादा हैं, जंगल है यानी कि, तो इस इन जंगलों को काट दिया जाता है, यानी इन पेड़ों को काट करके जला दिया जाता है और इससे जो खेत प्राप्त होता है, ठीक है, यानी कि इस क्षेत्र में पेड़ों को काट करके भूमि प्राप्त की जाती है, उसे जला, मतलब पेड़ों को जला करके प्राप्त की जाती है और इसके बाद खेती की जाती है। और कुछ समय के बाद जब उस भूमि की उर्वरा शक्ति समाप्त हो जाती है तो फिर उस ज़मीन को छोड़ करके दूसरे क्षेत्र की तलाश की जाती है, इसलिए इसे स्थानांतरणशील कृषि कहते हैं। ठीक है, और भारत में इसे झूम कृषि कहते हैं, भारत के पूर्वोत्तर भाग में। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, ये भी आपका मिलान करने वाला है।
एक तरफ आपके बायोस्फीयर रिजर्व दिए गए हैं और दूसरी तरफ आपके इस राज्य दिए गए हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। बार बार मैं आपको बताता हूँ कि अगर इसमें एक चीज़ एक पता है आपको तो भी आप आंसर तक पहुँच सकते हैं। जो पंचमढ़ी है दोस्तों वो आपका मध्य प्रदेश में, सिमलीपाल ओडिशा में है, अगस्त मलाई आपका केरल में है और मानस असम में है। यानी एक का दो सही है, ठीक है। तो किस विकल्प में एक का दो सही है? तो केवल चौथे विकल्प में, तो आपका यहीं से आंसर मिल जाता है, ठीक है। सिमलीपाल ओडिशा यानी कि बी का फोर, अगस्त मलाई तब केरल यानी कि सी का तीन, ठीक है, और मानस असम यानी कि फोर का वन, यानी चौथा विकल्प आपका सही है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न है दोस्तों आपका नब्बे नंबर का कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा पठार दक्षिण मध्य उच्च भूमि का हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो महाराष्ट्र, मालवा का पठार, छोटा नागपुर और विंध्य। क्या पूछ रहा है आपका कि पठार जो दक्षिण मध्य उच्च भूमि का हिस्सा नहीं है। तो जो दोस्तों मालवा का पठार है आपका, ये दक्षिण मध्य उच्च भूमि का हिस्सा नहीं है, ठीक है। ये उत्तर मध्य उच्च भूमि का हिस्सा है। जो मालवा का पठार है वो उत्तर मध्य उच्च भूमि का हिस्सा है या मध्य उच्च भूमि का हिस्सा है, दोनों एक ही चीज़ें हैं। मध्य उच्च भूमि का हिस्सा मालवा का पठार है, बाकी दक्षिण मध्य उच्च भूमि का हिस्सा महाराष्ट्र, विंध्य और छोटा नागपुर का पठार है, ठीक है। दोस्तों आज हम यहीं तक बात करते हैं, क्योंकि हम अगर दस प्रश्न और लेकर चलते हैं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो हम अगले जो दस प्रश्न हैं हम नेक्स्ट वीडियो में उन्हें कवर कर लेंगे, जहां से आपका सेट पेपर भी समाप्त हो जाएगा ये, और पीडीएफ भी आपको सेट पेपर का अगले वीडियो में ही अवेलेबल करा दिया जाएगा उसका लिंक, ठीक है, जहां से डाउनलोड कर आराम से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले दस प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।